Hi guys, my name is Adnan Khan and welcome back to my YouTube channel. So guys, आज की इस वीडियो में हम स्टार्ट करने वाले हैं Sharir Rachna का चैप्टर नंबर थ्री, जिसका नाम है Abhinivritti Sharir, मतलब Developmental Anatomy. तो चलो स्टार्ट करते हैं हम आज की इस वीडियो को। तो सबसे पहले हम ये बात करेंगे कि ये Abhinivritti Sharir क्या होता है। तो अभिनि Abhinivritti Sharir का मतलब होता है जैसे हम माइक्रो से माइक्रो से मैक्रो तक की स्टडी पढ़ें। अगर हम Ayurveda के हिसाब से इस चीज़ को देखें तो इसके लिए डेफिनेशन हम लिखते हैं, इसकी परिभाषा, जिन तत्वों की सहायता से शरीर के अवयवों का सूक्ष्म, ठीक है, सूक्ष्म से स्थूल अवस्था का निर्माण हो, उसे Abhinivritti Sharir कहते हैं, सॉरी शारीर कहते हैं। ठीक है, तो जिन तत्वों की सहायता से शरीर के अवयवों अवयवों का सूक्ष्म से स्थूल, सूक्ष्म मतलब होता है माइक्रो और स्थूल मतलब होता है मैक्रो, अवस्था का निर्माण हो उसे Abhinivritti Sharir कहते हैं। जैसे कि एक सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट क्या हो गई, सेल हो गई। तो सेल के अंदर भी क्या माइक्रो पार्ट्स हो गए उसके अंदर, सेल ऑर्गेनेली, जैसे कि माइटोकॉन्ड्रिया, न्यूक्लियस, बहुत सारी चीजें हो गई ऐसे ही। तो वहां से लेकर एक पूरा सेल बनना, उस सेल को बनने तक जितने भी स्ट्रक्चर की स्टडी हम करेंगे वो हम Abhinivritti Sharir में करते हैं। अगर हम बात करते हैं अकॉर्डिंग टू Ayurveda, तो ये दो टाइप की होती है। Abhinivritti Sharir को दो टाइप के अंदर डिवाइड किया गया है। पहली आती है इसके अंदर धातु भेद शारीर, ठीक है, दूसरी आती है इसके अंदर गर्भा गर्भाक्रांति शारीर। धातु भेद शरीर को हम बोलते हैं कॉम्पोनेंटल एनाटॉमी, गर्भक्रांति शरीर को हम बोलते हैं एम्ब्रियोलॉजी। ठीक है, तो गर्भक्रांति शरीर में हम इस बात करेंगे एम्ब्रियोलॉजी की, धातु भेद शरीर में हम बात करेंगे कॉम्पोनेंटल एनाटॉमी की, मतलब कौन कौन से कंपोनेंट्स आते हैं इसके अंदर। तो इस चैप्टर में सिर्फ और सिर्फ हम इसके बारे में बात करेंगे, इसके, इसके, इसके बारे में हम इसके नेक्स्ट चैप्टर में बात करेंगे। ठीक है, तो आज हम धातु शारीर पढ़ने जा रहे हैं। तो सबसे पहले इसमें एक हेडिंग आती है, वो है धातु।
जैसे कि मैं आपको बार बार पढ़ा रहा हूँ धातु का मतलब क्या होता है, तो धातु के धातु को वर्ड सुनते ही आपके माइंड में सिर्फ एक ही श्लोक सबसे पहले आना चाहिए, वो है धारणात् धातुआ। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है, बार बार लिखता हूं मैं यही लाइन, आपको अब तक याद हो जाना चाहिए, जो शरीर को धारण करे और शरीर का पोषण करे वह धातु है। जो शरीर को धारण करे मतलब शरीर को, शरीर की ग्रोथ करवाने में हेल्प करे, और दूसरा शरीर का पोषण करे, पोषण यानी कि शरीर की वृद्धि, वृद्धि मतलब ग्रोथ करे, उसको हम क्या बोलते हैं? धातु बोलते हैं। ठीक है, दूसरी टर्म आपको इसके अंदर देखने के लिए मिलेगी वो है पुरुष। पुरुष का मतलब होता है आत्मा। ठीक है, तो इसके अंदर इसकी अगर हम परिभाषा लिखते हैं तो वो आती है जैसे जो शरीर में वास, वास का मतलब होता है रहता, जो शरीर में वास करता है यानी कि रहता है उसे पुरुष बोला गया है, पुरुष या फिर आत्मा बोला गया है। ठीक है, तो पुरुष का मतलब क्या होता है अकॉर्डिंग टू Ayurveda? वो है आत्मा, और आत्मा क्या करती है? शरीर के अंदर रहती है। इसलिए यहाँ मैंने लिखा है जो शरीर में वास करे या फिर जो शरीर में रहता है उसको हम पुरुष कहते हैं। अब हम आगे पढ़ेंगे पुरुष के भेद। ये भी दो प्रकार के होते हैं, मेनली टू प्रकार। अगर आपसे कोई जनरली पूछ लेगा तो वो दो प्रकार बताएंगे आप, नहीं तो हम अभी पढ़ेंगे धातु भेद से पुरुष संगठन, उसमें हम आपको सारे धातु एक्सप्लेन करेंगे पुरुष से रिलेटेड। ओके, तो मेनली मेनली टू टाइप्स, ठीक है ना, और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको ये ध्यान रखना है। तो कौन कौन से होते हैं वो? पहले एक होता है शुद्ध पुरुष और दूसरा होता है कर्म पुरुष। अगर हम बात करते हैं शुद्ध पुरुष की, तो शुद्ध पुरुष के अंदर सिर्फ एक ही धातु होता है, वो है चेतना, मतलब आत्मा। आत्मा धातु से उत्पन्न होती है, आत्मा या चेतना धातु से उत्पन्न होती है शुद्ध पुरुष। ठीक है, आपको ये ध्यान रखना है, चेतना या फिर आत्मा धातु से उत्पन्न होती है शुद्ध पुरुष। और अगर हम बात करते हैं कर्म पुरुष, तो कर्म पुरुष छह धातुओं से उत्पन्न होती है, शुद्ध पुरुष सिर्फ एक धातु से उत्पन्न होती है। कर्म पुरुष में कौन कौन से छह धातु आते हैं? एक आते हैं इसके अंदर पंच महाभूत और एक आत्मा।
पंच महाभूत कौन कौन से होते हैं आपको अब याद हो गए होंगे ना, आकाश, वायु, अग्नि, जल और पृथ्वी। तो ये पंच महाभूत हो गए और एक आत्मा हो गई। इससे क्या बनता है, कर्म पुरुष बनता है। और शुद्ध पुरुष के अंदर सिर्फ और सिर्फ एक आत्मा होती है। अगर आपसे मेनली पूछे, मतलब जनरली कोई पूछे तो आप ये टाइप्स बताएंगे, ठीक है। अब हम स्टार्ट करते हैं इसका नेक्स्ट टॉपिक जो है धातु भेद से पुरुष संगठन, जो कि थोड़ा इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि ये एक बेसिक नॉलेज में आ जाता है, आपको आगे काम आएगा। तो चलो सबसे पहले हम इसको एक बार रिवीजन कर लेते हैं, हमने अब तक क्या पढ़ा। तो हम पढ़ रहे पढ़ रहे हैं चैप्टर नंबर थ्री Sharir Rachna का, जो है Abhinivritti Sharir Developmental Anatomy, ठीक है। तो हमने इसकी परिभाषा लिखी, जो जिन तत्वों की सहायता से शरीर के अवयवों का सूक्ष्म से स्थूल अवस्था का निर्माण हो, यानी कि माइक्रो से लेकर मैक्रो तक सारी चीजों का फॉर्मेशन हो, निर्माण हो, उसको हम बोलते हैं Abhinivritti Sharir। ये दो टाइप्स के होते हैं, पहला धातु भेद शरीर और गर्भोक्रांति शरीर। धातु भेद शरीर का मतलब होता है कंपोनेंटल एनाटॉमी, जितने भी इसके अंदर कंपोनेंट्स आएंगे हम उसकी स्टडी इस चैप्टर में करेंगे। गर्भक्रांति शरीर मतलब एम्ब्रियो। सबसे पहले इसके अंदर एक टॉपिक एक हेडिंग आती है जो है धातु। धातु का मतलब होता है धारणात् धातुवा। इसका मतलब होता है जो शरीर को धारण करे और शरीर का पोषण करे, मतलब एक शरीर को एक्सेप्ट भी करे और उसकी ग्रोथ भी करवाए, तो उसको हम क्या बोलते हैं, धातु बोलते हैं। दूसरा आता है इसके अंदर पुरुष। पुरुष का मतलब होता है आत्मा, जो शरीर के अंदर वास करे, मतलब जो शरीर के अंदर रह, रहती है उसको हमने आत्मा बोला गया है। और वो मेनली टू टाइप्स की होती है, एक तो शुद्ध पुरुष और एक कर्म पुरुष। शुद्ध पुरुष जो कि सिर्फ और सिर्फ आत्मा धातु से बने, चेतना धातु से बने, और कर्म पुरुष जो पंच महाभूत और आत्मा से बनती हो, उसको हम बोलते हैं कर्म पुरुष, ठीक है। अब हम इसके नेक्स्ट जो टॉपिक आता है जिसके लिए ये वीडियो बनी है, उसका नाम है धातु भेद से पुरुष संगठन, ठीक है। ये टॉपिक पढ़ने वाले हैं अब हम, धातु भेद से पुरुष संगठन। चलो तो स्टार्ट करते हैं। तो हम धातु के भेद पढ़ेंगे इसके अंदर। तो सबसे पहला जो भेद आता है इसके अंदर वो आता है एक धातुआत्मक पुरुष। एक धातुआत्मक पुरुष, एक धातुआत्मक पुरुष का क्या मतलब होता है, जो सिर्फ चेतना धातु से बनी हो, चेतना धातु से उत्पन्न हुई हो, जैसे मैंने अभी आपको पढ़ाया ऊपर हुई हो, जो सिर्फ चेतना धातु से उत्पन्न हुई हो उसे बोलते हैं हम एक धातुआत्मक पुरुष। और इसी को हम क्या कह देते हैं, अभी मैंने ऊपर पढ़ाया आपको, शुद्ध पुरुष। इसी का दूसरा नाम क्या है, शुद्ध पुरुष, ठीक है। अब इसमें दूसरा आता है द्विधात्वात्मक पुरुष। द्विधात्वात्मक पुरुष का मतलब हो गया जो दो धातुओं से पुरुष बनी हो, ठीक है। तो इसमें पहला कौन कौन सा, एक अग्नि और जल। आपको मैं बताऊं, जैसे कि हमने पंच महाभूत पढ़े हैं, कौन कौन से होते हैं, आकाश, वायु, अग्नि, जल, पृथ्वी। तो संसार में जितनी भी चीजें हैं, संसार की जितनी भी चीजें हैं वो सब इन पंच महाभूत से ही बनी है अकॉर्डिंग टू Ayurveda. Ayurveda कहता है संसार में जितनी भी चीजें हैं वो सब पंच महाभूत से बनी है, आकाश, वायु, अग्नि, जल, पृथ्वी। लेकिन इन पंच महाभूत में से अग्नि को और जल को बहुल्य माना है, ठीक है ना। अग्नि और जल की बहुल्य होने के कारण द्विधात्वात्मक पुरुष में अग्नि और जल की बहुलता होती है, ठीक है ना, समझ गए ना। अग्नि और जल की बहुलता होती है। तो फिर द्विधात्वात्मक पुरुष क्या होता है, अग्नि और जल, ठीक है। अब ये खत्म नहीं हुआ, और आगे क्या पढ़ते हैं हम इसके लिए, ये तो हमने पढ़ लिया इसका फर्स्ट पार्ट, ये पढ़ा हमने इसका फर्स्ट पार्ट। और सेकंड पार्ट में हम क्या पढ़ेंगे इसके, श्वेत और श्वेतज, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब है स्थान, कोई स्थान, और इसका मतलब है रहने वाला, ठीक है। फॉर एन एग्जाम्पल, इसका मतलब है शरीर और इसका मतलब है आत्मा, फॉर एग्जाम्पल, ठीक है। क्षेत्र के अंदर जो रहता है उसको बोलते हैं क्षेत्र, जिस जो, जिसके अंदर कोई रहता है उसको बोलते हैं क्षेत्र, और जो रहता है उसे बोलते हैं हम क्षेत्रज। यानी कि शरीर एक स्थान है जिसके अंदर आत्मा रहती है, द्विधातुआत्मक पुरुष के अंदर आता है, समझिए ना आप। चलो अब हम आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा, सॉरी नेक्स्ट हेडिंग पढ़ते हैं अब हम, जो है त्रिधातुआत्मक पुरुष। इसकी इंपॉर्टेंस क्या है मैं भी थोड़ी आगे आपको जाकर बताऊंगा। जब हम षड धातुआत्मक पुरुष पे पहुंच जाएंगे, उसके बाद हम चतुर्विंशति पुरुष पे पहुंच जाएंगे, जब आपको जाकर समझ आएगा कि इसकी इंपॉर्टेंस क्या है। अभी आप समझते रहिए, क्योंकि इस एक एक कड़ी से कड़ी मिलाता चले जाऊंगा, फिर एक पूरी चेन बन जाएगी, फिर आपको सब समझ में आ जाएगा, ठीक है। अभी हम पढ़ रहे हैं इसके अंदर त्रिधातुआत्मक पुरुष। तो इसके अंदर सबसे पहला आता है त्रिगुणात्मक पुरुष।
जैसे कि आपको पता चल रहा है इसके अंदर लिखा है त्रिगुणात्मक पुरुष। त्रि का मतलब होता है तीन, जो कि तीन धातुओं से मिली हो, और गुण कौन से, जो तीन गुण से मिलके बनी हो। और तीन गुण कौन कौन से हैं वो आपको पता ही है। एक होता है सत्व, एक होता है रज और एक होता है तम। जो तीन गुण से मिलके बनी हो कोई पुरुष, उसको हम बोलते हैं त्रिगुणात्मक पुरुष। और इसी में ही दूसरी पुरुष आती है एक, जिसका नाम है त्रिदोषात्मक पुरुष। जो तीन दोष से मिलके बनी हो पुरुष, उसको बोलते हैं हम त्रिदोषात्मक पुरुष, जो मिलके बनी होती है वात, पित्त और कफ से। समझ में आ गया आपको? अभी हमने क्या पढ़ा, पहले हमने पढ़ी एक धातुआत्मक पुरुष, फिर हमने पढ़ी द्विधातुआत्मक पुरुष, और हमने पढ़ा अब त्रिधातुआत्मक पुरुष। ठीक है, इसके बाद आती है पंचधातुआत्मक पुरुष। इसके बाद आती है पंचधातुआत्मक पुरुष, जो कि पांच धातुओं से मिलके बनी होती है। वो पांच धातु कौन कौन से हैं? वो पांच धातु हैं पंच महाभूत। ठीक है, वो पांच पंच महाभूत कौन कौन से, दोबारा लिख देता हूं मैं ताकि आपको लर्न हो जाए। आकाश, वायु, अग्नि, जल और पृथ्वी। इन पांच धातुओं से मिलकर जो पुरुष बनी उसका नाम क्या है? पंच धातुआत्मक पुरुष। अब जो इससे अगली पुरुष है वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, वो आपको लर्न करनी है। वैसे लर्न तो आपको सारी करनी है, लेकिन जो षड धातुआत्मक पुरुष है वो आपको ज्यादा अच्छे से याद रखनी है, क्योंकि ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। षड धातुआत्मक पुरुष का मतलब हो गया जो छह धातुओं से मिलकर बनी है पुरुष। ठीक है, तो छह धातु कौन कौन से हो गए? एक तो हो गए पंच महाभूत, पंच महाभूत और एक आत्मा। ठीक है, सिंपल है ना, जो पंच महाभूत और एक आत्मा से मिलकर पुरुष बनी हो उसको हम बोलते हैं पंच धातुआत्मक पुरुष, और इसी को हम बोलते हैं कर्म पुरुष। इसी को हम कर्म पुरुष बोलते हैं। मैंने आपको यहाँ पर पढ़ाया था ना अभी, मेनली टू टाइप्स की होती हैं, एक शुद्ध पुरुष और एक कर्म पुरुष। शुद्ध पुरुष कौन सी होती है? जो सिर्फ एक धातु से मिलकर बनी हो, और कर्म पुरुष कौन सी होती है? जो छह धातुओं से मिलकर बनी होती है, जिसको हम बोलते हैं षड धातुआत्मक पुरुष, पंच महाभूत और एक आत्मा। तो हम वही पढ़ रहे हैं यहाँ पर, षड धातुआत्मक पुरुष जो छह धातुओं से मिलकर बनी हो, एक, एक तो पंच महाभूत और एक आत्मा। ठीक है, और इसी को हम बोलते हैं चिकित्सक पुरुष।
चिकित्सक पुरुष। इसको हमने चिकित्सक पुरुष क्यों कहा, ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है। देखो जैसे हमारे पास एक धातुआत्मक की पुरुष है जिस जो खाली आत्मा है, हम आत्मा का ट्रीटमेंट कर सकते हैं क्या? आप खुद ही बताइए, हम आत्मा का ट्रीटमेंट नहीं कर सकते हैं, ठीक है। अगर हम बात करते हैं पंच धातुआत्मक पुरुष की, संसार में जितनी भी चीजें होती हैं वो सब पंच महाभौतिक होती हैं, तो हमारा पूरा बॉडी भी पंच भौतिक है, पंच महाभौतिक है। तो अगर किसी पर्सन के अंदर पंच महाभूत, पंच महाभूत हैं तो हम उसकी चिकित्सा कर सकते हैं क्या? इसका मतलब क्या हो जाएगा, अगर पंच महाभूत होंगे कि वो मृत शरीर है, अगर मृत शरीर है तो हम उसकी चिकित्सा नहीं कर सकते। तो चिकित्सा करने की जो कंडीशन आती है वो आती है षड धातुआत्मक पुरुष की, जिसके अंदर पंच महाभूत भी हो और आत्मा भी हो, यानी कि जो मनुष्य है वो जीवित रहे तब जाकर उसकी हम चिकित्सा कर सकते हैं, जब जाकर उसका हम ट्रीटमेंट कर सकते हैं। इसलिए ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है षड धातुआत्मक पुरुष। ये आपको लर्न रखनी है, इसको हम कर्म पुरुष भी बोलते हैं और इसको हम चिकित्सक पुरुष भी बोलते हैं, ठीक है ना। सो गाइज षड धातुआत्मक पुरुष जो है हम यहीं पर ही खत्म कर देते हैं। इसके आगे हम पढ़ेंगे सप्त धातुआत्मक पुरुष, द्वादश धातुआत्मक पुरुष। हम ये आपको बेसिक कंसेप्ट समझाएंगे क्योंकि हमें पढ़नी है चतुर्विंशति धातुआत्मक पुरुष, वो क्योंकि वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसको हम बोलते हैं राशि पुरुष, ठीक है। तो इसके नेक्स्ट पार्ट में हम आपको वो सब पढ़ाएंगे। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें और अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम है तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में पूछें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूं आपको उसका नोटिफिकेशन ईजिली मिल जाए। Okay guys, thank you so much.